सो दोस्तों यहाँ देखिए कि मैंने 8800 View पे यहाँ पे मैंने अर्निंग किए हैं छः हज़ार दो सौ अंठानवे डॉलर। डॉलर का भी आपको आइकन दिख रहा होगा और देख सकते हो कि इतना ज़्यादा अर्न कैसे किया। मैं एक वीडियो का ही आपको अर्निंग दिखा देता हूँ कि इस वीडियो का आरपीएम कितना है। सो यहाँ पे मैंने देख लिया, ओपन कर लिया एंड आप देख सकते हो कि 5000 View पे पाँच हज़ार नौ सौ सतहत्तर डॉलर, मतलब आपको एक View पे एक डॉलर से ज़्यादा मिल रहा है। अस्सी रुपया एक View पे सौ रुपया मिल रहा है, इतना ज़्यादा देख सकते हो। एंड यहाँ पे इसका मैं रेवेन्यू दिखाऊँ, इसका आरपीएम आपको दिखाऊँ तो देख सकते हो revenue for every one K view RPM है एक हज़ार तीन सौ सोलह डॉलर, मतलब एक हज़ार View पे एक हज़ार तीन सौ सोलह डॉलर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। एंड इसी वीडियो अकेले ने मेरे पाँच हज़ार नौ सौ तैंतीस डॉलर दिए। तो ये सब मैंने कैसे किया इस वीडियो में आपको बताऊंगा एंड आपको भी बताऊंगा कि आपको आरपीएम एंड CPM किस तरीके से आपको इंक्रीज़ करना है, ठीक है। सो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। इस वीडियो के बारे में बताने से पहले मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ कि Facebook पर या यूट्यूब पर या Instagram पे, सोशल अकाउंट पे, मतलब सोशल मीडिया में, जिसमें आपको वो लाइव प्रूफ दिखाते हैं कि भाई देख सकते हो मैंने RPM work किया, मैंने CPM work किया, और वो आपके आपको भी सिखाते हैं। मतलब आपको वो कहते हैं कि भाई आपको एक हज़ार रुपये लगेंगे, आपका मैं आरपीएम CPM work बताऊंगा, आरपीएम CPM बढ़ा के बताऊंगा कि आपको अपने वीडियो से किस प्रकार से ज़्यादा अर्निंग करनी है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि मैंने भी ज़्यादा कर लिया, मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से करनी है। सो यहाँ पे आपको जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे एंड यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे जैसे ही ओपन करोगे आपको जे एम डी डॉलर दिख जाएगा। वो लोग इसी को सेलेक्ट किए रहते हैं। अगर मैं इसको नीचे की ओर ले जाऊं, अगर मैं इसको यू एस डी में बदल लूँ, यू एस डी कर लिया एंड इसको मैं सेव कर दूं, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरी पूरी अर्निंग चालीस डॉलर है, जो कि अगर लोग जी जे एम डी में कन्वर्ट कर लेते हैं, हाई फाई दिखाते हैं एंड आपको वो बेवकूफ़ बनाते हैं कि आपको मैं आरपीएम वर्क बताऊंगा, आपको मैं CPM work बताऊंगा। कुछ इस तरीके से आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, आपको लूट लिया जाता है, फिर आप उसमें कुछ नहीं कर पाते, ठीक है। सो मैं आपको एक अलर्ट बता रहा हूँ कि आपको लोगों से किस तरीके से बचना, क्योंकि सोशल मीडिया में हर जगह बहुत ज़्यादा फ्रॉड है, तो आपको सावधान रहना है कि लोगों के फ्रॉड से आप बचें। सो इस तरीके से लोगों पे गुमराह में मत रहें। CPM RPM work होता है बट आपको उसको कंटेंट के हिसाब से होता है। अगर आप अच्छा कंटेंट डालोगे, आप टैक्स से रिलेटेड कंटेंट डालोगे तो आपको हाई आरपीएम के हिसाब से आपको पैसे मिलेंगे। अगर आप ब्लॉगर हो, अदर कोई कंटेंट डालते हो तो आपको थोड़ा कम उससे आरपीएम मिलेगा। कुछ इस तरीके से अगर आप यूएस कंटेंट डालते हो, इंग्लिश वीडियो डालते हो, आपको इंग्लिश आती है, आप इंग्लिश टू इंग्लिश वीडियो बनाते हैं और आपकी वीडियो यूएस में रैंक करती है, तो वो आपके आरपीएम।
और अच्छा जाएगा, क्योंकि कुछ कंट्रीज़ होती हैं जहाँ पे आरपीएम उसी हिसाब से मिलता है। जैसे इंडिया का आरपीएम थोड़ा लो है, अगर वही वीडियो अगर यूएस में रैंक कर रही है तो आपको आरपीएम उसका ज़्यादा मिलेगा यूनाइटेड स्टेट में। अगर वही वीडियो इंग्लिश कंट्रियों में रैंक कर रही है तो उसका आरपीएम ज़्यादा मिलेगा, अगर वो हिंदी कंट्रियों में रैंक कर रही है तो उसका आरपीएम कम मिलेगा। कुछ इस तरीके से आरपीएम वाला प्रोसेस होता है। जैसे मेरा ये वीडियो मेरा हिंदी वॉइस में है तो ये लोग क्या कहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी वाला वीडियो मेरा इंडिया में चलेगा, या ज़्यादा से ज़्यादा लोग पाकिस्तान के होंगे वो देख रहे होंगे, नेपाल के देख रहे होंगे, श्रीलंका के देख रहे होंगे, बांग्लादेश के। सो जो हिंदी कंट्री है उधर ही चल रहा होगा, बाकी यूएस में मेरा तो कोई वीडियो चलेगा नहीं। मेरे को इंडिया के हिसाब से आरपीएम मिलेगा। अब मेरे थोड़ा टैक्स से रिलेटेड कंटेंट है, उसी हिसाब से मुझे थोड़ा आरपीएम मिल जाता है। जैसे मैं दो वीडियो का कंपेयर करके दिखा देता हूँ। ये मेरा फोटो एडिटिंग वाला वीडियो है, इसका रेवेन्यू दिखाऊँ तो आप देख सकते हो एक हज़ार व्यू पे zero point one nine dollar मिल रहे हैं, एक भी डॉलर नहीं मिल रहा। और अगर मैं इस वाले वीडियो की बात करूं तो यहाँ पे एक हज़ार व्यू पे आठ डॉलर मिल रहे हैं। अब इसमें कुछ तो चेंजिंग मैंने की होगी तभी तो इतना ज़्यादा आरपीएम इसको मिला। तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ मैंने यहाँ पे क्या ऐसा किया कि जहाँ पे एक डॉलर नहीं मिल रहा उधर में आठ डॉलर मिल रहा मुझे। मैंने क्या किया ऐसा मैं आपको अभी बता देता हूँ। जो जिस वीडियो पे आठ डॉलर आरपीएम है उस वीडियो जो कंटेंट है वो ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड है, उसमें मैं ट्रेडिंग स्टॉक मार्केट के बारे में बता रहा हूँ। एंड जो दूसरा वीडियो है वो मेरा फोटो एडिटिंग से रिलेटेड है। तो यहाँ पे एक कंटेंट का फ़र्क आया। दूसरी बात, जो ऊपर की वीडियो है वो आठ मिनट से ज़्यादा है, सो उसमें मैंने मल्टीपल जगह पे ऐड लगाया है। बट यहाँ पे जो ये वाली वीडियो है ये आठ मिनट से बहुत कम है, पाँच मिनट तक की ही है। सो यहाँ पे एक ही जगह ऐड लगा। सो आठ मिनट से ज़्यादा होती है तो मल्टीपल जगह पर ऐड लगा सकते हो, और अगर आठ मिनट से कम होती है तो एक ही जगह ऐड लगा सकते हो। सो कुछ इस तरीके से कंटेंट में भी फ़र्क होता है कि कौन सा कंटेंट आप डाल रहे हो। तो RPM Work यही होता है कि आपको कुछ इस तरीके से कंटेंट डालना है कि वो यूएस में चले, या फिर कंटेंट आपको ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड डालनी है। तो यहाँ पे आपको कम व्यू पे ज़्यादा पैसे मिलते हैं। अगर आप ब्लॉगिंग करते हो उधर ज़्यादा व्यू पे कम पैसे मिलते हैं, लेकिन उधर व्यू ज़्यादा आते हैं, इधर व्यू कम आते हैं। कुछ ये फ़र्क हमारा होता है। सो कुछ ये है हमारा RPM Work. एंड लोगों के झांसे में ना पड़े, और आप एक यूट्यूबर हैं तो मैंने एक इन्फॉर्मेटिव के लिए ही ये वीडियो बनाया था कि आपको एक इन्फॉर्मेशन हो जाए कि आपको किस तरीके से सावधान रहना है लोगों से, क्योंकि हर जगह बहुत ज़्यादा फ्रॉड है। I hope आज का हमारा इन्फॉर्मेशन, आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो गाइज अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, एंड गाइज चैनल में नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।